भाई बहनों को प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की beautiful Bible stories में आप सभी का स्वागत है। प्रियो, आज के वीडियो में हम लोग जकई की कहानी को देखेंगे। यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द मिलने पाए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये कहानी हमें मिलती है लुका रचित सुसमाचार उसके 19 एक से 10 में। एक जकई नाम का मनुष्य था, वह बहुत धनी था और चुंगी लेने वालों का सरदार था, मतलब वसूली करता था। आप जानते हैं, वसूली करने वाले दया रहित होते हैं। किसी के घर में क्या है क्या नहीं है, उनसे उनको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। उसी तरह से जकई भी था, वो किसी के ऊपर दया नहीं करता था, उसको तो सिर्फ अपने पैसों से मतलब था। लोगों को लूट लूट कर वह बड़ा धनी हो गया था। लेकिन एक दिन जब उसने सुना कि यरीहो में यीशु आए हैं, तो उन्हें देखने की इच्छा उसके अंदर हुई, क्योंकि वो यीशु के बारे में सुना था। तब जिस रास्ते से यीशु जाने वाले थे वो भी पीछे पीछे दौड़ा, लेकिन भीड़ बहुत ज़्यादा थी, वो देख नहीं पा रहा था क्योंकि वो नाटा था, मतलब बौना था। तब उसे एक गुलर का पेड़ दिखा, वो उस गुलर के पेड़ पर चढ़ गया ताकि यीशु को देख सके। पेड़ पर चढ़ना सफल भी हुआ। यीशु ने उसे देखकर कहा, हे जकई, झट नीचे उतरा, क्योंकि आज मुझे तेरे घर रहना अवश्य है। तब वह तुरंत आनंद से नीचे उतर गया। यह सब कुछ देखकर लोग कुड़कुड़ाने लगे कि वह तो एक पापी मनुष्य के घर जा रहा है। तब जकई ने कहा, हे प्रभु, मैं अपनी आधी संपत्ति कंगालों को दे देता हूँ और यदि किसी का कुछ भी अन्याय करके ले लिया है तो उसे चौगुना फेर देता हूँ। तब यीशु ने कहा कि आज इस घर में उद्धार आया है, इसलिए कि यह भी अब्राहम का एक पुत्र है, क्योंकि मनुष्य का पुत्र अर्थात यीशु खोए हुओं को ढूंढने आया है। प्रियो, जकई ये बात जान चुका था कि मुझे यीशु मिल गए तो मुझे सब कुछ मिल गया, इसलिए उसने अपने धन की लालच नहीं की। बाइबल बताती है कि यदि मनुष्य सब कुछ प्राप्त करे पर अपने प्राण की हानि उठाए तो उसे क्या प्राप्त होगा। यानी इंसान अपने जीवन में धन संपत्ति प्राप्त कर ले लेकिन मरने के बाद नरक जाए तो ऐसे धन से क्या लाभ होगा। जकई ने तो यीशु को अपने जीवन में स्वीकार करके सब कुछ प्राप्त किया, अर्थात वो अब धनी हुआ। जकई की कहानी हमें केवल लूका रचित सुसमाचार में ही देखने को मिलता है। इस कहानी में लूका ने यह दर्शाया है कि जकई प्रभु यीशु मसीह से मिलने की इच्छा जाहिर करता है। जकई अपने समय के लोगों से लंबाई में कम था, जिसे नाटा कहा गया है, जबकि जकई के बारे में बाइबल बताती है कि वह धनी पुरुष था, क्योंकि यरीहो नामक जगह का वह एक प्रमुख चुंगी लेने वाला था, जिसका मतलब वह रोमन सरकार के लिए काम करता था और उस समय के यहूदियों से कर वसूली का काम करता होगा।
इसलिए यहूदी लोग उसे पापी कहकर तिरस्कार भरी नज़रों से देखते थे। रोमन सरकार के लिए काम करके उससे भी ज़्यादा वह अपने लिए रख लेता था, इसलिए वह धनी बन गया था। लेकिन जब उसने यीशु के बारे में सुना, तब उसने उनसे मिलने की लालसा की। प्रियो, उसके पास बहुत से पैसे थे, परंतु उन पैसों से वो यीशु को नहीं देख सका, बल्कि जब उसने स्वयं कोशिश किया कि पेड़ पर चढ़ जाए, तब यीशु की नज़र उस पर पड़ी। इसलिए यहाँ पर यीशु ने उसके अंदर अपने प्रति लालसा को देखा और उसके घर जाने के लिए कहते हैं। जक्कई ने यीशु का स्वागत किया। यीशु से मिलने के बाद उसका जीवन पूरी तरह से बदल गया था। अब उसे वह पैसा जिसके पीछे वह भागता था, उसे उसने कंगालों को देने का विचार किया। वह जान चुका था कि यीशु के पीछे चलने का क्या अर्थ है। सच में यीशु से प्यार करने वाले भी सिर्फ यीशु को चाहते हैं, इसलिए परमेश्वर भी अपने लोगों की हर एक इच्छाओं को पूरी करते हैं। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को अब मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। अब मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में। आप सभी भाई बहनों को प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको स्टोरी कमेंट में लिख के बताइए। आगे ही ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय मसीह की दोस्तों।